खबर समय जगत में आपका स्वागत है मैं हर्शिता जोरी आई नजर डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पूर एक्सप्रेस कार्याले का शुभारंब हुआ बारात घर में कॉंग्रेस कारेकरताओं एवं आम जंता को संबोधित किया और चिंदवाड़ा की विकास के बारे में बताया उन्होंने अपने उद्वोधन में कहा कि 28 फरवरी को माननी कमलनाथ जी के द्वारा मेडिकल कॉ कालेजों का उद्गाटन किया जाएगा जिसमें सभी प्रकार की फैसिलिटी उप्लब्द होगी स्टूडन्स कडेट्स आप सब चिनवाना की बविश्य नहीं है आप पूरे भारत के पारतेश की बविश्य है आप लोगों से यही प्रात्मा है कि आप सची शर्डा और निष्टा और पूरी मेने से पढ़ाई करें और जिंदगी में बहुत सफल मनें और सभी प्रकार की बीमारियों का इलाज अस्पताल में हो पाएगा उन्होंने मीडिया से चर्चा करते हुए कहा कि युवाम होने के नाते उनकी प्रात्मिक्ता युवाओं की ओर है और कमलनात जी की प्रात्मिक्ता की किसानों की ओर है सबसे बड़ी चुनोती युवाओं के बीच में बेरोजगारी की है और उन्होंने आस्वाशन दिया है कि वह पूरी कोशिश करेंगे कि उन्हें रोजगार मिल सके खबर समय जगत के लिए चिंद्वारा से अजीत कुमार पांडे की रिपोर्ट